तो fractions के एडिशन में बहुत सारे स्टूडेंट्स जो मिस्टेक करते हैं वो समझें आप। क्या करते हैं, जैसे यहाँ पर फोर अपॉन थर्टीन लिखा हुआ है, प्लस एट अपॉन थर्टीन लिखा हुआ है। स्टूडेंट्स क्या करते हैं, फोर और एट ट्वेल्व ऐड कर दिया, थर्टीन थर्टीन ऐड कर दिया, twelve upon twenty six answer लिख दिया। बिल्कुल गलत है, ऐसा नहीं करना है। ये कोई रूल नहीं होता है, कोई तरीका नहीं होता है। मैं आपको बताता हूँ कि आप किस तरह से एडिशन करेंगे, जिस तरह से आप सारे आपके आंसर्स जो है वो करेक्ट आए और आप कभी fractions के एडिशंस में कंफ्यूज ना हो। देखिए, पहली चीज़ तो अगर fractions लाइक हैं, लाइक fractions मतलब जिनके डिनोमिनेटर एक जैसे हैं, यहाँ पर डिनोमिनेटर थर्टीन है, यहाँ पर भी थर्टीन है, तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं है। हमको इनमें से कोई भी एक डिनोमिनेटर राइट कर लेना है, चूज कर लेना है, लिख लेते हैं डिनोमिनेटर नीचे पहले ही, और जो आपके न्यूमिनेटर दिए हुए हैं उनको ऐसे ही ऐड कर दीजिए, फोर प्लस एट, केवल न्यूमिनेटर को जब डिनोमिनेटर एक जैसे हों तब। तो यहाँ पर अब देखिए आराम से फोर और एट ट्वेल्व हो जाते हैं, आंसर हमारा आ जाता है twelve upon twelve upon thirteen answer हो जाएगा। यहाँ पर डिनोमिनेटर अलग अलग है, जब अलग अलग है तो हमें डिनोमिनेटर को एक जैसा करना पड़ेगा। उसके कई तरीके हैं, एलसीएम लेके भी कर सकते हैं हम, क्रॉस मल्टीप्लाई से भी कर सकते हैं, या फिर हम इस fraction को इस, इस डिनोमिनेटर को मल्टीप्लाई करें जो कि 15 हो जाए, यानी इस डिनोमिनेटर के इक्वल हो जाए। ठीक है, तो अब जैसे फाइव थ्री या फिफ्टीन होता है तो हम इस fraction को, इसको, इसके न्यूमरेटर को और इसके डिनोमिनेटर को दोनों से थ्री थ्री से मल्टीप्लाई कर देंगे, डिनोमिनेटर हमें सेम मिल जाएंगे। फिर इसको ऐसे ही राइट कर लेते हैं, eight upon fifteen plus two three या सिक्स, फाइव थ्री या फिफ्टीन। ध्यान रखें जब भी हम लाइक fraction में कन्वर्ट कर रहे हो, अगर हम मल्टीप्लिकेशन मेथड से कर रहे हैं, एक किसी एक fraction को मल्टीप्लाई करके कर रहे हैं, तो न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों को ही सेम नंबर से मल्टीप्लाई करना है, अदरवाइज वो रॉन्ग हो जाएगा। अब ये आसानी से हम सॉल्व कर सकते हैं, ये लाइक fraction बन गया है, इनमें से कोई सा भी एक डिनोमिनेटर हम नीचे राइट कर लेंगे, ऊपर के हम ऐसे ही राइट कर लेंगे, एट प्लस सिक्स, एट और सिक्स फोर्टीन हो जाता है और अपॉन फिफ्टीन, या फोर्टीन अपॉन फिफ्टीन इसका फाइनली आंसर हो जाएगा। यहाँ पर हम एलसीएम लेके भी कर सकते हैं, क्रॉस मल्टीप्लाई करके भी कर सकते हैं। ठीक है, फिलहाल तो हम ये टू है तो हम क्रॉस मल्टीप्लाई करके कर लेंगे, थ्री वाले में तो मजबूरी होती है कि एलसीएम लेना ही पड़ेगा। पहले हम इसकी और इसकी नीचे डिनोमिनेटर की मल्टीप्लाई करेंगे, थ्री फोर जा ट्वेल्व, इसके बाद इसकी इसकी करेंगे, फोर फोर या सिक्सटीन प्लस, अब इसकी इसकी करेंगे, थ्री थ्री जा नाइन। ध्यान रखें क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड से जब ऐड करते हैं तो सबसे पहले डिनोमिनेटर की एक दूसरे से मल्टीप्लाई करके डिनोमिनेटर बना दीजिए, फिर इस वाले न्यूमरेटर से इस डिनोमिनेटर को मल्टीप्लाई करके यहाँ राइट कर लेना है, फिर इस न्यूमरेटर से इस डिनोमिनेटर को मल्टीप्लाई करके यहाँ राइट कर लेना है। ये सिक्सटीन और नाइन हो जाता है ट्वेंटी फाइव, तो आपका आंसर आ गया ट्वेंटी फाइव अपॉन ट्वेल्व। ठीक है, इसको मिक्स्ड में भी राइट कर सकते हैं। जब भी न्यूमरेटर बड़ा आए तो हम fraction को मिक्स्ड fraction बना सकते हैं, क्योंकि ये इम्प्रॉपर fraction बन गया है। तो 25 को हम 12 से डिवाइड कर लेंगे, इससे डिनोमिनेटर से, 12 टू या 24। अब जो यहाँ पर आ रहा है वो होता है होल नंबर, ठीक है, टू मिक्स्ड, और जो बचा है रिमाइंडर यहाँ पे 25 में से 24 सेपरेट करेंगे 1 बचेगा, 1 यहाँ आ जाएगा और नीचे जितना था उतना ही आएगा 12, जिससे डिवाइड कर रहे थे डिनोमिनेटर से वही आ जाएगा। तो टू मिक्स्ड वन अपॉन ट्वेल्व, इस तरह से ये इसका फाइनली आंसर हो गया। डियर स्टूडेंट्स, हम लोग सॉल्व कर रहे हैं exercise 5.6 ऑफ चैप्टर 5 fractions, जिसमें हम एडिशन को सॉल्व कर रहे हैं। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 1 है, ऐड द फॉलोइंग fractions. कुछ, कुछ इसके ऑप्शंस हम ऑलरेडी सॉल्व कर चुके हैं, बाकी के अब देखिए नेक्स्ट है डी, जो है two mixed one upon two and plus seven mixed seven upon three. तो यहाँ पर ये मिक्स्ड fractions दिए गए हैं, इनको पहले हमें इम्प्रॉपर fractions में बदल लेना है, चेंज कर लेना है। तो कर लेते हैं, पहले हम इस डिनोमिनेटर का और इसका होल नंबर का मल्टीप्लाई करेंगे, टू टू या फोर और इधर का ऐड कर लेंगे ये वाला, टू टू या फोर और one five, five upon two plus इसी तरह से यहाँ पे थ्री बन जाता थ्री, थ्री और सेवन टेन, ये हो जाता है टेन अपॉन थ्री। ठीक है, सबसे पहले हम क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे और सबसे पहले डिनोमिनेटर की कर लेते हैं, टू थ्री जा सिक्स। अब हम करेंगे इसकी और इसकी, फाइव थ्री जा फिफ्टीन प्लस अब इसकी और इसकी करेंगे टेन टू जा ट्वेंटी। अब देखिए इनको ऐड कर लीजिए, फिफ्टीन और ट्वेंटी हो जाते हैं thirty five, thirty five upon six. अब चूंकि ये इम्प्रॉपर fraction आंसर आया है इसलिए हम इसको मिक्स्ड fraction में बदल देंगे, चेंज कर देंगे। थर्टी फाइव के लिए डिवाइड कर लेंगे सिक्स से, सिक्स फाइव जा थर्टी फाइव आया यहाँ पर, ठीक है। तो ये जो आया ये होल नंबर बन गया, इसको मिक्स्ड में राइट करेंगे फाइव मिक्स्ड, और ये जो रिमाइंडर होता है इसको ऊपर राइट करेंगे फाइव मिक्स्ड फाइव अपॉन और ये सिक्स, तो फाइव मिक्स्ड फाइव अपॉन सिक्स इसका फाइनली आंसर हो गया। ऐसे ही यहाँ करना है हमें, सबसे पहले इम्प्रॉपर fraction चेंज कर लेते हैं इनको, सिक्स फाइव या थर्टी और वन हो जाता है thirty one, thirty one upon six plus two three या सिक्स और टू हो जाता है एट, एट अपॉन थ्री। यहाँ पर थ्री है, यहाँ सिक्स है, डिनोमिनेटर अलग अलग है। अगर हम थ्री को टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये भी सिक्स हो जाएगा, क्योंकि थ्री टू या सिक्स होते हैं। तो हमें क्या करना है, ऐसे मल्टीप्लाई ना करके हम थोड़ा शॉर्टकट मेथड ले लेते हैं और इन दोनों को हम टू से टू से मल्टीप्लाई कर देते हैं। एट टू या सिक्सटीन, टू थ्री टू या सिक्स, और इसको ऐसे ही राइट कर लिया। अभी जब ये डिनोमिनेटर एक जैसे हो गए हैं तो इनमें से एक को यहाँ पे राइट कर लेंगे, बाकी थर्टी वन प्लस सिक्सटीन कर लेंगे।
इसके बाद जब हमने इनको ऐड किया तो 47 आ रहा है, ठीक है। अब ये 47 अपॉन सिक्स आंसर आ चुका है, बट ये इम्प्रॉपर fraction में हमें इसको मिक्स fraction, fraction में कन्वर्ट करके लिखना है। जब हम सिक्स से डिवाइड करेंगे इसको तो सिक्स सेवन जा फोर्टी टू होते हैं, सेवन जा आ जाएगा, ठीक है। सिक्स सेवन जा फोर्टी टू होते हैं और है ये फोर्टी सेवन, तो फोर्टी सेवन में से फोर्टी टू सेपरेट करेंगे तो फाइव आ जाएगा, तो फाइव ऊपर राइट कर लेंगे upon six, seven mixed five upon six. जैसे कि अभी हमने ये किया था डिवाइड, इसी तरह से आप इसको डिवाइड करके कर सकते हैं अगर आपको यहाँ पर समझ में नहीं आया हो तो। ये फाइनली आंसर हो गया। यहाँ पर three plus two mixed one five upon eleven है, तो हम क्या करेंगे, थ्री के अपॉन में वन कर लेंगे, थ्री अपॉन वन, क्योंकि थ्री अपॉन वन और थ्री की वैल्यू सेम होती है, एक ही होती है। इसको करेंगे इलेवन टू जा ट्वेंटी टू, ट्वेंटी टू और फाइव हो जाते हैं twenty seven, twenty seven upon eleven. अब देखिए इनके डिनोमिनेटर एक जैसे नहीं है, ठीक है, तो हम क्या करें, इसको अगर हम इलेवन से मल्टीप्लाई कर दें तो दोनों के डिनोमिनेटर सेम हो जाएंगे, तो हम इसको इलेवन से मल्टीप्लाई करेंगे और इसको भी, दोनों को न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों को ही इलेवन से मल्टीप्लाई कर लेते हैं। करके राइट करेंगे इलेवन थ्री या थर्टी थ्री अपॉन इलेवन बन जाए इलेवन प्लस ट्वेंटी सेवन बन जाए twenty seven upon eleven, twenty seven upon eleven इसको ऐसे ही लिख लिया। अब ये डिनोमिनेटर सेम है, इनमें से हम कोई सा भी एक राइट कर लेते हैं और बाकी थर्टी थ्री और ट्वेंटी सेवन को ऐड करके लिख देंगे। थर्टी थ्री प्लस ट्वेंटी सेवन, इनको जब हम ऐड करेंगे तो ये आ जाता है सिक्सटी अपॉन इलेवन। थर्टी थ्री और ट्वेंटी सेवन को जब आपने ऐड किया तो सिक्सटी हो गया, सिक्सटी अपॉन इलेवन आ गया। इसको हम राइट कर लेंगे, अ, मिक्स्ड fraction में, ठीक है। इलेवन से जब सिक्सटी को डिवाइड करेंगे तो इलेवन फाइव जा, इलेवन फाइव जा होता है फिफ्टी फाइव, होता है फिफ्टी फाइव है, लेकिन है ये सिक्सटी तो फाइव रिमाइंडर आ जाएगा। रिमाइंडर को हम ऊपर राइट कर देंगे और इलेवन को नीचे राइट कर लेंगे, तो five mixed five upon eleven इसका फाइनली आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है जी eleven upon ten, five plus five mixed one upon fifteen plus three, इसमें थ्री नंबर्स हैं और जो मिक्स्ड fraction में है उनको पहले हम इम्प्रॉपर fraction में कन्वर्ट कर लेंगे, जिनके नीचे कोई डिनोमिनेटर नहीं है उनके नीचे वन राइट कर लेंगे। इसको ऐसे ही राइट कर लेंगे, इलेवन अपॉन टेन प्लस ये फिफ्टीन फाइव जा सेवेंटी फाइव और वन हो जाते हैं seventy six, seventy six upon fifteen plus three upon one. अब यहाँ पर थ्री नंबर्स हैं, ठीक है, सबके डिनोमिनेटर अलग अलग है, हमें एक जैसे डिनोमिनेटर करना है, हम एलसीएम लेके कर सकते हैं डिनोमिनेटर एक जैसे। तो टेन, फिफ्टीन और वन का एलसीएम आएगा टेन, फिफ्टीन और वन का एलसीएम आएगा थर्टी। आप निकाल के देख लीजिए, ठीक है, इससे पहले बहुत सारे वीडियो एलसीएम के भी बनाए हैं। थर्टी एलसीएम आएगा, उसको हमें राइट कर लेना है इसके नीचे। टेन की जगह पे हम थर्टी राइट करेंगे और यहाँ पे इलेवन, यहाँ मल्टीप्लाई का साइन लगा देंगे, प्लस फिफ्टीन की जगह पे हम थर्टी राइट करेंगे, यहाँ पे सेवेंटी सिक्स और यहाँ पे मल्टीप्लाई का साइन लगा देंगे, प्लस यहाँ पे वन के नीचे हम थर्टी राइट करेंगे, और थ्री और यहाँ पर मल्टीप्लाई का साइन लगा देंगे। यहाँ टू नहीं, हाँ टू ही आएगा। आप समझ लें कैसे करके यहाँ टू आया और यहाँ पे मल्टीप्लाई का साइन लगाया, कहाँ कहाँ कैसे लिखना, क्या लिखना है। टेन से इस थर्टी के लिए डिवाइड करना है, टेन थ्री जा थर्टी होते हैं तो यहाँ पे थ्री जा यहाँ लिख देना है। ओके, यहाँ पे फिफ्टीन टू जा थर्टी होते हैं, इसलिए यहाँ पे हमने टू लिख दिया ऑलरेडी। वन को थर्टी से डिवाइड करोगे तो थर्टी ही आएगा और थर्टी का थर्टी आएगा तो थर्टी यहाँ पे राइट कर देंगे। अब एक बार हम इनके मल्टीप्लाई कर देते हैं, एक बड़ी सी लाइन खींचेंगे और उसके नीचे थर्टी राइट कर लेते हैं। एक ही डिनोमिनेटर कोई सा भी राइट कर लीजिए। ये इलेवन थ्री जा thirty three plus seventy six two जा one hundred fifty two plus thirty three जा नाइन्टी। इन तीनों को एडिशन हम राइट कर देंगे यहाँ पर। Three two five, three five eight, eight nine seventeen, carry one हो जाता है, one one two, two hundred seventy five upon thirty. Okay dear, अब क्या करना है हमें, ये जब टर्मिनेट हो जाए यानी कट जाए, रिड्यूस हो जा रहे हैं, रिड्यूस हो जा रहे हैं तो रिड्यूस कर देंगे, काट देंगे। फाइव सिक्स या थर्टी होता है और फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव। अब आपके पास आ गया फिफ्टी फाइव अपॉन सिक्स। इसके बाद सिक्स से इसको डिवाइड करेंगे, इसका आंसर मिक्स्ड fraction में लिख देंगे यहाँ पर। जब सिक्स से डिवाइड किया, सिक्स नाइन जा फिफ्टी फोर होता है, नाइन जा सिक्स नाइन जा फिफ्टी फोर, नाइन होल नंबर आ जाएगा, सिक्स नाइन जा फिफ्टी फोर होता है, वन रिमाइंडर आ जाएगा जो कि ऊपर राइट करेंगे और upon six, nine mixed one upon six इसका फाइनली आंसर हो गया। नेक्स्ट है H five mixed one upon four plus four mixed two upon three. दो ही fractions हैं जो मिक्स्ड fraction में है, इनसे कन्वर्ट कर लेते हैं इम्प्रॉपर fraction में। फोर फाइव जा ट्वेंटी और वन हो जाता है twenty one upon four plus four three four जा ट्वेल्व और टू हो जाता है फोर्टीन अपॉन थ्री। ऐसे वाले में क्या करेंगे, इनका एलसीएम लेने से अच्छा है, हम दो ही तो है, एलसीएम लेने की जरूरत ही नहीं, ऐसे ही कर लेंगे हम। सबसे पहले नीचे नीचे की मल्टीप्लाई करो, फोर थ्री या ट्वेल्व, फिर इसकी इसकी करो ट्वेंटी वन थ्री या सिक्सटी थ्री, फिर प्लस फोर्टीन फोर या फिफ्टी सिक्स, ऐड कर लीजिए थ्री और six nine, six five eleven, one hundred nineteen upon twelve. इसको मिक्स्ड fraction में कन्वर्ट करके इसका आंसर यहाँ पर राइट कर देना है। तो वन हंड्रेड नाइनटीन के लिए ट्वेल्व से डिवाइड कर लीजिए, ट्वेल्व नाइन जा वन हंड्रेड एट, इलेवन रिमाइंडर आ गया, ठीक है। तो इसका आंसर हो गया nine mixed eleven upon twelve. इसमें थ्री नंबर्स हैं, थ्री fractions हैं, इनको कैसे करना है, जैसे कि अभी हमने ये जी वाला किया था, सेम सेम एज that. पहले हम इसको इम्प्रॉपर fraction में चेंज कर लेंगे, करते हैं जी। फाइव फोर या ट्वेंटी और थ्री हो जाता है twenty three upon five, प्लस टू के अपॉन में वन राइट कर लीजिए, प्लस टेन थ्री या थर्टी और वन हो जाता है थर्टी वन अपॉन टेन। अब आप फाइव वन और टेन का एलसीएम ले लेंगे तो एलसीएम हो जाएगा टेन। इसके नीचे फाइव की जगह पे हम टेन राइट कर लेंगे क्योंकि फाइव और टेन वन का एलसीएम टेन आएगा। ठीक है, यहाँ पे ट्वेंटी थ्री राइट करेंगे और यहाँ मल्टीप्लाई का साइन लगा देंगे, प्लस वन की जगह पे टेन राइट कर लेंगे और यहाँ पे टू राइट करेंगे, मल्टीप्लाई का साइन लगा देंगे, प्लस जब टेन यहाँ भी आ रहा है तो ऊपर भी वही नंबर आ जाएगा, अलग से लगाने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि डिवाइड टेन से टेन को करोगे तो वन ही आएगा, वन से किसी को मल्टीप्लाई करोगे तो वही नंबर आएगा। अब इस फाइव से टेन के लिए डिवाइड कीजिए, फाइव टू जा टेन होते हैं, टू जा आप यहाँ राइट कर दीजिए। वन से टेन के लिए डिवाइड करेंगे तो टेन ही आएगा और टेन जा आप यहाँ राइट कर दीजिए क्योंकि वन टेन जा टेन होते हैं। टेन से टेन को डिवाइड करोगे तो वन आएगा और वन से किसी को मल्टीप्लाई करते हैं तो वही सेम नंबर आ जाता है। अब हम एक बड़ी सी लाइन खींचते हैं, कोई सा एक डिनोमिनेटर राइट कर लेंगे। यहाँ पे ट्वेंटी थ्री टू जा फोर्टी सिक्स होता है, प्लस टू टेन जा ट्वेंटी होता है, प्लस थर्टी वन बन जा थर्टी वन आ जाता है। ठीक है, जब हम इनको ऐड करते हैं तो ऐड कर लीजिए सिक्स जीरो सिक्स और one seven, four two six six three nine, ninety seven upon ten. जब आप टेन से डिवाइड करेंगे तो टेन नाइन जा होते हैं नाइन्टी, तो नाइन तो होल में आ जाएगा, नाइन्टी होते हैं लेकिन नाइन्टी सेवन है, सेवन रिमाइंडर हो जाएगा, सेवन जो रिमाइंडर है वो ऊपर ऐड कर लेंगे अपॉन में टेन, तो nine mix seven upon ten इसका फाइनली आंसर हो जाएगा। तो डियर question 1 का ये लास्ट ऑप्शन है L, L is the last option. इसमें फोर fractions हैं। एल से पहले के दो क्वेश्चंस हमने छोड़ रखे हैं, वो आपको स्वयं अपने आप से ही सॉल्व करने हैं, खुद ही सॉल्व करने हैं। बाकी कहीं प्रॉब्लम आए उनमें अगर आंसर नहीं आता है, कहीं समस्या है तो आप मैसेज करके बताएं, कमेंट करके बताएं। सबसे पहले हम इनको इम्प्रॉपर fractions में चेंज करते हैं। थ्री फोर या ट्वेल्व और one thirteen, thirteen upon three plus nine one जा nine two eleven upon nine plus nine five जा फोर्टी फाइव और two forty seven upon nine plus eighteen three जा फिफ्टी फोर और फाइव फिफ्टी नाइन अपॉन एटीन। अब हम इनका थ्री नाइन नाइन और एटीन का एलसीएम ले लेंगे। थ्री से कट जाएंगे, थ्री वन जा थ्री, थ्री थ्री जा नाइन, थ्री थ्री जा नाइन, थ्री सिक्स जा एटीन। फिर से थ्री से कट जाएंगे, वन को ऐसे ही ऐड कर दीजिए, थ्री वन जा थ्री, थ्री वन जा थ्री, थ्री टू जा सिक्स, ऐसे करके मल्टीप्लाई करेंगे, थ्री थ्री जा नाइन, नाइन टू जा एटीन, एलसीएम जो है वो एटीन आ गया। अब हम थ्री की जगह पे भी एटीन लिखेंगे, नाइन की जगह पे भी एटीन लिखेंगे, बाकी एटीन की जगह तो एटीन है ही। थ्री की जगह पे एटीन राइट किया और ऊपर थर्टीन मल्टीप्लाई का साइन लगा देंगे, नाइन की जगह पे प्लस का साइन लगा लो पहले, नाइन की जगह पे एटीन राइट किया, इलेवन है और मल्टीप्लाई का साइन लगा लेंगे, प्लस फिर से नाइन, इधर नाइन है, नाइन की जगह पे एटीन राइट किया, फोर्टी सेवन, फिर मल्टीप्लाई का साइन लगा लेंगे, प्लस फिफ्टी नाइन अपॉन एटीन, ऐसे ही राइट कर लीजिए, चाहे यहाँ पे मल्टीप्लाई साइन लगाओ चाहे मत लगाओ, क्योंकि 18 से 18 को डिवाइड करोगे 1 आएगा और 1 से किसी की मल्टीप्लाई करते हैं तो वही तो आता है ना। अब इसके मल्टीप्लाई के बाद क्या लिखना है वो देख लेना हमें। देखो थ्री सिक्स जा एटीन, सिक्स जा यहाँ राइट किया, नाइन टू जा एटीन, टू जा यहाँ राइट किया, नाइन टू जा एटीन, टू जा यहाँ राइट किया, मल्टीप्लाई करके इसको सॉल्व कर दीजिए। पहले हम एक लंबी सी लाइन खींच के इस इतने सारे डिनोमिनेटर हैं इनमें से कोई सा एक यहाँ राइट कर लेंगे, फिर इसका इसका मल्टीप्लाई करते चले जाओ। थर्टीन सिक्स जा सेवेंटी एट प्लस इलेवन टू जा ट्वेंटी टू प्लस फोर्टी सेवन टू जा ninety four plus fifty nine one जा फिफ्टी नाइन। इनको ऐड कर लेंगे अब, ठीक है। इनको ऐड करते हैं, nine four thirteen two fifteen fifteen eight twenty three carry हो जाता है two, two seven nine, nine two eleven, eleven nine twenty, twenty और five twenty five, two hundred fifty three upon eighteen. इनको 18 से डिवाइड करके इसको हम मिक्स fraction में यहाँ पर आंसर राइट कर लेते हैं। 253 को आप 18 से डिवाइड कीजिए, 18 बन जाए 18, 15 में से 8 सब्ट्रैक्ट किया 7, यहाँ 3 आ गए है ना। 18 फोर जा 72, 3 में से 2 सब्ट्रैक्ट करेंगे 1, 1 हो गया रिमाइंडर। ये आंसर आपका आ गया 14, 14 होल नंबर में आ जाएगा, 1 ऊपर और नीचे जिससे डिवाइड कर रहे थे इससे 18 से, 14 मिक्स 1 अपॉन 18, इसका फाइनली आंसर हो गया। Okay dear.